Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे खास tips एंड ट्रिक्स लेके आए हैं जिसे हम यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, पहले tips हमारी होगी गरम मसाले को लेके। जब भी हम गरम मसाला लेके आते हैं तो हम क्या करते हैं कि इस तरह का जो डब्बा होता है तो हम उसको ऊपर से देखिए खोल के और इसको यूज़ करते रहते हैं। तो इससे क्या होता है कि अगर आपने देखे होंगे कि ज़्यादा टाइम हो जाता है तो इसमें जो स्मेल होती है गरम मसाले की वो चली जाती है और फिर वो इतना काम नहीं करता है। तो देखिए, जब भी हम ये लेके आए तो हमें सबसे पहले ये काम करना है कि इसको देखिए ऊपर से कट करके और एक छोटे कंटेनर में इसको डाल देना है, चाहे कांच का हो या प्लास्टिक का, कोई भी आप एक कंटेनर ले लीजिएगा और उसमें आपको डाल देना है। डालने के बाद देखिए हम क्या करते हैं कि इस डब्बे को हम फेंक देते हैं। आपको इस डब्बे को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, देखिए इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो देखिए हम क्या करते हैं कि जो हमने इस तरह का कंटेनर लिया है इसमें हम ये डाल के रख देते हैं और फिर हमें पता नहीं होता है कि कौन सी इसकी एक्सपायरी डेट है, कितने तक हमें इसको यूज़ में लेना है। तो देखिए आपको क्या करना है, इस डब्बे में जो ऊपर की साइड में ये डेट लिखी होती है वही डेट हम इस डब्बे पे चिपका लेंगे। तो इससे हमें ये पता रहेगा कितने दिनों तक हमें इसको यूज़ करना है। तो आप चाहे तो साइड में चिपका लीजिएगा या फिर आप ढक्कन के ऊपर चिपका लीजिएगा, तो सेलो टेप से आप इसको चिपका सकते हो। तो देखिए इस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही लंबे टाइम तक इसकी स्मेल भी नहीं ख़राब होगी मसाले की और ना ही ये क्या है कोई कीड़े वगैरह इसमें लगते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। तो अगर tips यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगली टिप मेरी देखिए चूड़ियों को लेके होगी और चूड़ियाँ क्या है, अगर छोटी हो जाए और उसकी डिज़ाइन अच्छी हो तो हमें पहनने का मन करता है, लेकिन वो हमारे हाथों में नहीं आती है और अगर हम ज़बरदस्ती उसको पहनते हैं तो हमारे हाथ छिल जाते हैं। तो देखिए एक छोटी सी tips देना चाहूँगी, बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए वेसलिन तो सभी के घर में होता है, तो आप चाहे तो वेसलिन ले लीजिए या फिर कोई भी बॉडी लोशन ले लीजिएगा और लेने के बाद देखिए थोड़ा सा हमें इस तरह से हाथों पे लगाना है, ज़्यादा हम नहीं लगाएंगे, नहीं तो जो चूड़ियाँ हैं उसकी शाइनिंग चली जाती है और वो अच्छे से नहीं शाइन करती है। तो देखिए आपको हल्का सा वेसलिन लेना है और लेने के बाद अब हम देखिए चूड़ियाँ पहनेंगे। तो देखिए थोड़ी थोड़ी करके हमें पहनना है, एक साथ हम नहीं पहनेंगे। और अब देखिए आप देख सकते हो कितनी इजली से ये हम इसको पहन सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगली टिप मेरी देखिए चूड़ियों को ही लेके होगी और चूड़ियाँ क्या है कि हम यूज़ करने के बाद अगर पुरानी होने लगे चूड़ी तो हम क्या करते हैं उसको फेंक देते हैं। तो देखिए चूड़ियों को हमें नहीं फेंकना है, हम इनको अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक आपको तरीका बताऊंगी इसको यूज़ में करने का। तो देखिए क्या होता है कि किचन में हम ऐसी बहुत सी चीज़ें हमें हैंग करनी पड़ती है, जैसे किचन टवल होते हैं, कुछ भी हमें अगर हैंग करनी हो तो देखिए एक आप इस तरह के बना के रख लीजिएगा और किस कुछ भी हम इसमें लगा सकते हैं। और देखिए मैं क्या करूँगी कि जब हम किचन में कोई काम करते हैं या फिर कोई बुज़ुर्ग लोग होते हैं, उनको अगर आँखें कमज़ोर है तो वो काम करते हैं तो उनको क्या है कि चश्मा लगाना होता है और वो क्या करते हैं कि अगर चश्मे को देखिए इस तरह से रख देंगे तो चश्मा क्या है बहुत जल्दी ख़राब होता है। इसके जो लेंस होते हैं यहाँ पे देखिए स्क्रैच आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें चश्मा नया बनाना पड़ता है और इससे हमारे पैसे भी खर्च होते हैं। तो हम इस तरह से देखिए छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखिए अगर काम करेंगे तो हमें बहुत ही आसानी होगी। तो देखिए हमें क्या करना है, इस चश्मे को हम लगाएँगे उस चूड़ी के अंदर देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए हमारा चश्मा भी सेफ रहेगा और हमारे आंखों के सामने रहेगा तो हमें ढूंढने में भी आसानी होगी और बिल्कुल भी देखिए चश्मा ख़राब नहीं होगा। तो देखिए इस तरह से हम अपने बड़ों के लिए ये आइडिया बना सकते हैं और उनको बहुत ही आसानी होगी चश्मा रखने के लिए। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको ये tips पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। अगले tips मेरी होगी, देखिए जब भी हम काम करते हैं तो हमारे जो चूड़ियाँ होती है वो देखिए हाथों में इस तरह से बार बार में नीचे गिरती रहती है। तो देखिए हमें क्या करना है कि ले लेना है एक सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन देखिए हम इस तरह से चूड़ियों में लगा के और अब हम देखिए इसको लगा देंगे देखिए ऊपर की साइड में इस तरह से। तो देखिए ये चूड़ियाँ बिल्कुल भी बार बार में नीचे नहीं आएगी, कितना भी चाहे हम काम कर ले ये एक जगह पे ही रहेगी। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीके। फ्रेंड्स छोटे छोटे tips ज़रूर होंगे लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम के हैं और हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इन tips से। अगली टिप मेरी देखिए इस तरह के डब्बे को लेके होगी और ये डब्बा जो हम होटल से सब्ज़ी लेके आते हैं या फिर मिठाई भी इस तरह के डब्बे में आती हैं तो वही डब्बा मैंने लिया है और मैं इसको देखिए कभी भी नहीं फेंकती हूँ, मैं इसको साफ़ करके रख लेती हूँ। बहुत ही यूज़फुल है और यहाँ पे देखिए मैं इसको कैसे यूज़ करूँगी तो क्या करना है कि मैंने देखिए एक बिस्किट डाला है और मैंने ये बिस्किट लिया है जो हम खाने में इसका यूज़ नहीं करते हैं, जैसे जो सिल जाते हैं बिस्किट या फिर कोई एक्सपायरी हो जाता है तो वही बिस्किट मैंने लिया है और इसमें मैं डालने वाली हूँ हार्पिक। जी हाँ, हार्पिक हम इस बिस्किट में डालेंगे और आपको इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए तो मैंने लिया है देखिए बिस्किट और मैं डाल रही हूँ हार्पिक। तो इस तरह से देखिए जितने भी हमें बिस्किट चाहिए उसके हिसाब से हमें बिस्किट में हार्पिक लगा के इस तरह से रख देना है। और अब मैं देखिए इसमें डालूँगी पानी। तो मैंने देखिए तीन बिस्किट लिए हैं और मैंने सभी में हार्पिक लगाया है और थोड़ा सा हम पानी ले लेंगे, जितना ये बिस्किट कवर हो जाए बिस्किट में पानी उतना ही हमें लेना है। और अब हम देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से।
तो देखिए मैंने ये अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब आप देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह का ये रखा है। और अब मैं देखिए इसका कैसे ही इस्तेमाल करूँगी। तो देखिए क्या करना है कि जो हमारे तांबे के इस तरह के जो लोटे होते हैं और ग्लास जग कुछ भी होते हैं वो बहुत ज़्यादा काले हो जाते हैं और उनको साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो देखिए आप एक इस तरह का बेटर बना लीजिए और जितने भी आपके तांबे के बर्तन हैं या फिर जो पीतल के बर्तन होते हैं वो भी आप देखिए इससे साफ़ कर सकते हो। आपको क्या करना है कि फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है कि जो स्टील वाले जो बर्तन होते हैं उसमें आप बिल्कुल भी हार्पिक ना लगाएँ। उससे क्या होता है कि जो बर्तन होता है स्टील वाले वो काले पड़ जाते हैं। तो इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि स्टील वाले बर्तन में ना तो आपको ये जो बिस्किट और मैंने जो ये बनाया है बेटर वो बिल्कुल भी नहीं बनाना है। आपको देखिए इस तरह से ही डब्बा लेना है। तो मैंने इसलिए ही ये डब्बा लिया है कि ताकि ये ख़राब ना हो हार्पिक से। तो हार्पिक में क्या है, कुछ ऐसा केमिकल होता है जो हमारे हाथों में अगर लग जाता है तो भी आपने देखे होंगे कि जलन होता है। तो आपको ये इस हार्पिक से जब भी आप कोई भी चीज़ साफ़ करें तो इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि स्टील वाले बर्तन में आपको बिल्कुल भी इसको यूज़ नहीं करना है, ना ही लगाना है, नहीं तो आपका बर्तन है जो पूरा काला हो जाएगा और वो फिर कभी भी साफ़ नहीं होगा। तो आप जब भी देखिए हार्पिक का यूज़ करें इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा। और देखिए मेरे जो भी ये तांबे के बर्तन थे वो मैंने देखिए सारे ले लिए हैं और इसका जो ये पेस्ट है वो मैं सारे में देखिए लगा ले रही हूँ। और मैं अब देखिए इस तरह से लगा के और इसको मैं अच्छे से फिर धो लूँगी। तो दस पंद्रह मिनट के लिए हमें इसको ऐसे ही रखना है। और देखिए मैंने अच्छे से इसको धो लिया है। धोने के बाद आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये साफ़ हुआ है। तो इस तरह से देखिए हम तांबे के बर्तन को साफ़ कर सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको ये tips पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सी tips ज़्यादा यूज़फुल लगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।